बंद कर दिजिए आप पर्दा वगरत तब तक हम अपना कहां तक बनाए थो उस प्रोग्राम को फूलते हैं डेटाबेस वाला यह इसा क्यों ओ कवर लगा हुआ है अब तो क्लियर नहीं दिख रहा है न तो आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा ती क्लियर अच्छा आप सभी लोग बैठ जाईए आराम से फिर हम इसको चालू करते हैं होगा किसी का तो यह डेटाबेस का प्रोजेक्ट है यह नहीं है जी मैं गलती से ओपन किया था आमने तो बनाया था कुछ स्टूडेंट मैनेजमेंट टाइप का न यह वाला है इसको मैं डबल प्लिक करके ओपन कर लेता हूं तो प्रेक्टिकल आप लोग करे थे नहीं करे थे क्यों आप लोगों ने प्रेक्टिकल करा था नहीं किया था सबसे पीछे कौन बैठी है जरा बताईए आपने प्रिटिकल करा था नहीं करा था करा था नहीं करा था नहीं किये थे वाँ हमको जान करके अत्यंद प्रसंदता है कि आप इतना सत्यबकता है तो क्यों नहीं किया था प्रिटिकल जरा बताईए एक सकंड मेरे कोड़ टाइम दिजिएगा तो ये ही है हमारा फॉर्म जी ठीक है चलिए तो ये फॉर्म जो बड़ा भी हो जा रहा है ठीक है तो ये नहीं चाहता कि मैं कि ये बड़ा हो जाए ठीक ये इतना ही बड़ा साइज कर रहे है मैं ये चाहता हूँ ठीक तो क्या करने का जी इस form के property में जाने का ठीक है और property में क्या करने का ना यहां पर maximize box इसको क्या कर देने का false तो minimize box ये है तो ये minimize वाला जो बटन है ना ये disable हो गया अब फिर इधर क्या है maximize box इसको भी मैं क्या कर दूँगा जी false तब ये क्या हो जाएगा जी ये हमारे program से उठ जाएगा मने गयब हो जाएगा मने disable हो जाएगा मतलब काम नहीं करेगा मतलब हमारा मकसद पूरा हो गया ठीक ठीक ना बोलो इतना मतलब क्यों बता चलिए जी close बटन सिर्फ है मैं जैसे ही save बटन पे क्लिक करूँ तो हमारा जो जितना भी ये field है न ये सारा के सारा field जो है database में save हो जाना चाहिए राइट मैं ये चाहिए चाहिए क्या करणा ये क्या है print का बटन है ये अहाँ print पे क्लिक करूँगा तो print होना चाहिए जी save पे क्लिक करूँगा ये save बटन कैसे आया है आपका मालूँ तो जैसे ये save बटन है न वैसे ही print बटन पे लाया हूँआ हूँआ थोटो बदल दिया हूँ ठेक दिखा रहा हूँ करते यहाँ पे मैं आया ठीक है इधर पे मैं क्लिक किया बटन को add कर दिया और इधर पे आया set image पे मैंने क्लिक करा import पे क्लिक कर दिया जी ठीक है ये print का जी icon मैंने इसको इस पे क्लिक करा ये set हो गया ठीक अब अभी खाली printer का दीख रहा है ना icon इसमें right click कर दूँगा और display style में कर दूँगा ये आ गया इसका नाम बदल दूँगा मैं तो नाम बदल दूँगा तो क्या हो जागा print तो हो गया print याई तो print button है लेकिन मुझे इसका जरूरत नहीं है इसलिए मैं कर दूँगा delete बाकी buttons को हम बाद में अपने जरूरत के अनुसार add कर लेंगे तो एक ठोड़ प्रोपर्टी में आपके सामने set करता हूँ आप लोग देखिए वो प्रोपर्टी का नाम क्या है जी उस प्रोपर्टी का नाम है tab index जैसे ही मैंने program run कर दिया फिर टैब मारा तो यहां पे चला गया फिर टैब मारा तो date time पे आ गया इक क्या मजाक है है ना मैं चाहता हूँ program run करे तो यहां पे चला जाए ठेक चलिए तो मेरे चाहने से हो जाएगा नहीं हो गया जी हो जाएगा ना यह है type index इसको क्या दे देता हूँ मैं zero zero से देना मैं प्रारंब करता हूँ ठीक है जी तो one दे दिया ठीक है फिर क्या करूँगा जी इसमें आऊँगा और फिर इसको क्या कर दूँगा मैं इसको two दे दूँगा ठीक है इसको मैं क्या दे दूँगा जी 4 दे दूँगा जी इसको क्या दे दूँगा 5 दे दूँगा इसको क्या दे दूँगा 6 तो यह है और इसको मैं क्या दे दूँगा जी 0 के जगापे 7 दे दूँगा इसको क्या दे दूँगा जी 0 के जगापे 8 दे दूँगा इसको क्या दे दूंगा जी लेकिन इसको मैं दूंगा काई के लिए तो picture box है चलिए देखते हैं हमने जो काम करा उसका क्या result आया new वटर के मैंने click करा आगे इस पर अब मैं tap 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 कर रहा हूँ तो हमारा क्या हुआ काम बन गया बन गया ना मैंने कुछ गढ़बर कर दिया जी type in type देने में पर दिया ऐसे ही जाता है आप देख लिजिए ठीक है एक class में कुछ मैं दे देता हूँ class ठीक है तो मैं आप ये बताइए कि मैं class जो ये कैसे लूँ form पर मैं double click करा ठीक है और यहां पर मैं method बना देता हूँ ये lowad load class ठीक यहां पर एक subrooting बनाया ठीक है और यहां पर मैं combo box में add कर दूँ क्या class combo box dot add अरे items dot add होलता है ना जी यहां मैं कर रहा हूँ यार items dot add ठीक add करूँ और यहां पर क्या दे दूजी मैं dca ठीक तो मैं ऐसे यहां पर ली करके add कर दूँ या फिर database से मैं यहां पर load करूँ आप जैसा कहेंगे मैं कर दूँगा ठीक यह देखिए अब जोए load हो जाएगा combo box में डेटा यह देखिए load हो गया यहां पर मैं इसको drop down बना देता हूँ इस्टाइलिंग चेंज करके इसका तो ऐसे ही मैं रहने दूँ मैं class ऐसे ही load करा दूँ मैं छोड़ देता हूँ ऐसे मैं आपके लिए और complicated नहीं बनाता हूँ आखरी में अगर आप लोग कहेंगे कि नहीं जी इसको जोए database से ले लाओ तो मैं database से ले लाओंगा ठीक तो चलिए जी ये काम हो गया हो गया ये चीज़े अब यहां पर क्लिक करेंगे तो जाएगा मैं क्या चाहता हूँ save button पर क्लिक करें database में data save हो जाए लेकिन उसके पहले इसमें कुछ भरना भी तो चाहिए ठीक हमको ये चेक करना है कि इसमें हम खाली जो है ना name, father name, date of birth, date of admission ठीक है क्लास और ये सब ये सब को जब चिप्ड हो जाए picture box में picture load कर दे तब ही database में data save हो ठीक, अन्य था message देदे, क्या message देदे तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है इसमें इतना field खाली है इसमें भरेगा काउट आपके पिटाजी भरने आएंगे ठीक है, ऐसा लिखना मत भाई ठीक है जी तो हम ऐसा काम करें हाँ, करेंगे बिलकुल करेंगे तो save button पे मैं करता हूँ double click और यहाँ पे मैं code लिखना सुरू कर देता हो if t r u e true यहाँ पे true होता है, तो यहाँ पे if में आ जाता है ना वारा control आ जाता है control नहीं आता आ जाता है ना तो चलिए जी हम code लिखना शुरू करते हैं तो मैं यहाँ पे function call करूँगा, ठीक है और मैं function क्या बनाऊँगा e sub के नीचे तो function बनाऊँगा function validate ठीक, ऐसे as boolean यह क्या करेगा return boolean value जो है return करेगा return true ठीक, मैं अभी by default true return करा दे रहा हूँ ठीक है my validate मैं कर दिया, ठीक है क्यूं कर दिया, वो overloading वगर का, overriding का concept है तो उस पे आप द्यार मत दीजिए जी ठीक है मैंने boolean यहाँ पे कर दिया है, ठीक है अब मैं check करूँगा क्या, if अब if में क्या डाल दो जी हमारा इस form का क्या ना, इसका क्या नाम है, if name का जो भी नाम होगा if if name, dot text dot txt text ठीक अगर इसका dot text property क्या है खाली है ठीक या फिर खाली है या फिर क्या करो, इस खाली को नहीं इस तरह से भी आप कर सकते हो string dot empty ऐसे भी हमा हम काम करते हैं ठीक, string dot empty अगर यह एमटी है, तो क्या return कर जो जी message box में दे दो क्या message box में दे दे enter if या ने या मी enter if name ठीक, चलिए जी अन्य था क्या करो, अन्य था कुछ मत करो जी मैं खाली ही छोड़ रहा हूँ ठीक है ID student पर मैंने click करा save button पर click करा यह तो कुछ हो यह नहीं रहा है क्यों नहीं हो रहा है मैंने function को क्या करा call नहीं करा जी तो यहाँ पर आऊँगा और is true के जगा पर मैं function को कर दूँगा call ठीक तो is validated क्या return करेगा या तो true return करेगा या तो false return करेगा ठीक है अब चलते हैं जी add new student save पर click करा बोल रहा है ना enter if name यहाँ कुछ नहीं type क्या हूँ तो बोल रहा है enter if name ठीक है यहाँ पर मैं कुछ space दे दिया अब save पर click करूँगा तो क्या हो रहा है इतले लिया जी कुछ लिखूँ तब तो यह ले ले ठीक है लेकिन space भी enter कर दे रहा हूँ तो हमको क्या करना चाहिए इसके लिए छोटा सा काम करना चाहिए कि हमको पानवाले के पाँ जाकर चाहिए कि सीख लेना चाहिए कि चूना कईसे लगाया जाता है जब हम सीख लेंगे तो हम भी हमको पता चल जाएगा कि यह चुना लगाने का प्रयास कर रहा है तो यहाँ प्याम को क्या करना पड़ेगा text dot क्या dream ठिक अब यह dream function क्या करेगा जी यह dream क्या है methodology जी और यह क्या करता है जो खाली space रहता है न उसको खतम कर देता है जब खाली space को खतम कर देगा तब क्या हो जागा empty हो जागा और entering से जो है यह empty entering से match हो जागा और बोल देगा यहाँ पर interrupt name मैं करके दिखाता हूँ आपके ठीक है जी ID student पर मैंने click करा यहाँ पर space दिया और फिर मैं save button पर click कर रहा हूँ अब यह बोल रहा ना interrupt name तो यह अब हम कोई space दे करके चूना नहीं लगा पाएगा कुछ type हम करेंगे तो क्या होगा तब यह ले लिया देखें ले लिया आप लोग तो अब ऐसे ही काम कर लेंगे हमारा काम आसान हो जाएगा तो हम क्या करेंगे इंटर एफनेम किया फिर क्या कर देंगे एफनेम.focus मैं focus method यहां पे call कर दे रहा हूँ focus करने से क्या हो रहा है जी focus का मतलब क्या है मैं बता रहा हूँ मैं focus यहां करा save button पे click करा बोल रहा है इंटर एफनेम और हमारा cursor अपने यहां पे blink करने लगा अब यहां सीधा type कर सकते हैं focus अगर नहीं लिखे हो तेक तो क्या होता मैंने select इसको L name पे select किया था ना तो message तो देता इंटर एफनेम लेकिन focus हमारा L name पे ही रहता अगर हम focus method call नहीं किया होते तो आपको यकीन है मैं करके दिखा दूँ देखा दे रहा हो करके यहां पे आया जिस पे मैं click करा interrupt name तो इसलिए focus एफनेम पे ही आए ना तो इसलिए focus एफनेम पे मैंने करा था चलिए जी हम क्या करेंगे यही technique कि इस्तेमाल करेंगे यहां पे in deep के दिवा पे हम क्या कर देंगे जी else if लगाएंगे और फिर क्या कर देंगे il name कर देंगे il name dot take dot trim कर देंगे ठीक है string dot empty तो क्या कर दो जी यही method यहां पे फिर से call कर देंगे हम messages ठीक है अच्छा हो यह idea मेरे को ही आया कि ऐसे बार बार लिखने से बेटर है कि मैं कुछ function बनाओ लेकिन अभी तुरंट मैं function बना दूँगा तो सायद आपको ना समझ में आए इसलिए मैं अभी functions मैं नहीं split कर रहा हूं इसको ठीक है अभी मैं इसको normally जैसे copy paste करके बना रहा हूं वह ऐसे ही कर दे रहा हूं इंटर फादर नेम ठीक इंटर फादर नेम एफ नेम में focus कर देगा अच्छा एल नेम है ना तो इंटर लाश्ट नेम लिखना चीए ना मेरे को इंटर लाश्ट नेम ठीक है जी एफ नेम के जिगा पे L name कर दूँगा मैं फिर से इसको मैं क्या करूँगा जी copy ठीक है यहाँ पर आऊँगा कर दूँगा else if else if मैं क्या कर दूँगा first name last name उसके बाद क्या कर दूँगा जी father name ठीक तो father name dot text property dot trim कर दूँगा मैं ठीक है जी dot trim trim करने के बाद क्या होगा h-t-r-i-n-g string dot empty ठीक है जी empty हम कर देंगे ठीक है और अगर empty है तो क्या करना चाहिए जी यही message box को मैं copy paste कर लेता हूँ यार enter father आप लोग क्रिप्या करके आपस में वारतालाप ना करें ठीक है अन्य था आपका ध्यान हट जाएगा यहां से और आपको समझ में नहीं आएगा कि मैं क्या समझा दिया उस समय पे जब आप वारतालाप में बैस्तु थे ठीक है जी यह ले लिया मैं ठीक है जी आगया फादर नेम के बाद है मदर नेम ठीक है तो मदर नेम भी कर लेते हैं जी हम वैलिडेट इसी को मैं कापी पेश्ट मार लूँगा यार का यसी अगया ठीक है फादर के जगर पे हम क्या लिए लेंगे मदर नेम ठीक है और यहाँ पे हम फोकस भी कर देंगे मदर नेम पे जी ठीक है इसके बाद क्या है जी इसके बाद तो हमारा काम होई गया है लगबग ठीक है डेट आफ वर्थ और डेट आफ टेड मीशन ठीक है इसको भी तो वैलिडेट हमें करना होगा इसको कैसे करें जी वैलिडेट इसको validate करने का technique थोड़ा सा बदलेगा ठीक इसमें अभी by default date time आ रहा है ठीक है तो date time के उपर मैं date time control को मैं specially आपको थोड़ा बताऊंगा ठीक है इसलिए मैं date time को अभी छोड़ रहा है ठीक है जी मैं सीधा आता हूँ यह combo box में combo box को validate कैसे करेंगे जी ठीक है mother name तो हो गया है तो else if मैं आऊंगा और क्या करूंगा combo box dot class dot selected index ठीक अगर कुछ भी select नहीं है combo box में right समझ रहे हैं आप लो combo box में अगर कुछ भी selected नहीं है उस समय पे यह selected index मालूम है आपको क्या रहता है minus 1 रहता है ठीक तो हम क्या करेंगे जी comparison कर लेंगे कि minus 1 तो नहीं है अगर minus 1 है तो क्या करो message box दे दो की select करो भी class ठीक तो हम क्या करेंगे P-L-E-A-S-E please select class और select class पे हम क्या करा देंगे focus ठीक है जी समद गया आप लोग यह वाला लाइन आपको साइज समझने में तकलीब रहा हो तो आप लोग बताएंगे इसमें कोई समस्या तो नहीं है आपको नहीं है समस्या मैं इसको थोड़ा simplify करता हूँ आपके लिए ठीक है इस लाइन को मैं क्या करूँगा जी थोड़े देर के लिए comment कर रहा हूँ समझ रहे हैं आप लोग और यहाँ पे मैं पास कर दिया selected index ठीक है यह मैं जी बॉक्स के अंदर मैं दिखा दूँगा इसको ठीक है जी अब मैं प्रोग्राम भू करता हूँ मैंने इसो किया बड़ा मैंने यहाँ पे आया अभी कुछ भी select नहीं किया हूँ न मैं अब save button पे मैं click करूँगा तो आ गया न minus 1 तो हम comparison कर लिए कि इसका selected index minus 1 तो नहीं है अगर minus 1 है तो क्या करो जी बोलो please select class माली जी DCA select किया है तो क्या आएगा जी 0 आएगा index अगर 1 is BCA select कर आएगा BCA ठीक है जी MCA select किया है तो क्या आजाएगा 2 ठीक है लेकिन कुछ भी select अगर नहीं है तो क्या आजाएगा जी minus 1 तो हम बस यही चेक कर लेंगे कि कहीं है minus 1 तो नहीं है क्या करेवा आप क्या कहना चाह रहे है मुझे नहीं पता कि मैं उस बात को समझ रहा हूँ या फिर भरमी तो हो रहा लेकिन आप जो कहना चाह रहे है सायद मैंने वो काम करा है नीचे देखिए combo box class.selectedindex इसका मैंने comparison किया minus 1 से अगर minus 1 है तब क्या करो message दे दो please select class और focus कर दो combo box पे तो क्या यही आपका answer है था तो मैंने तो यह कर रखा है आप चलिए जी अब हमें क्या करना पड़ेगा gender के लिए भी select करना पड़ेगा else if ठीक है अब इसमें क्या है दो ठो रेडियो बटन है male और female इसके लिए हमें क्या validate करना पड़ेगा जी इसको validate करने से पहले मैं कुछ चीजें आपको दिखाना चाहता हूँ ठीक क्या दिखाना चाहता हूँ मैं दो ठो message box यहाँ पे लिखता हूँ पहले ठीक है और mail.ch checked करता हूँ mail.ch checked mail.ch checked करा और फिर यहाँ पे एक नटा थोड़ा सा मुझे समय दीजेगा चलिए जी तो यहाँ पे मैं आता हूँ और यहाँ पे मैं message छोड़ता हूँ क्या याँ एल एल ए ठीक इसको ऐसे कर दूँगा ठीक है और फिर इसको मैं नीचे आकर के paste कर दूँगा और लिख दूँगा ठीक है ऐसे ठीक है जी आप लोग समझ गयो मैं क्या कर रहा हूँ ठीक है female.ch checked और mail.checked हम यह जानने का कोशिस करता है कि यह checked में क्या आता है ठीक एसे भी मैं पता ही दिया हूँ आपको check box, radio button आपको समझ में तो आई रहा होगा देखिए save button में मैंने click करा और I mail false ठीक फिर आया female false अब मैं mail को क्या करता हूँ select कर देता हूँ ठीक अब करता हूँ save क्या आया mail true ठीक female false ठीक मतलब क्या है समझते हैं आप लोग मतलब बिलकुल सीधा सा है और वो ये है मतलब कि अगर checked रहेगा ये तो आएगा true अगर checked नहीं रहेगा तो आएगा false अब हमको ऐसा condition लिखना है कि या तो male checked हो या तो female checked हो कोई ना कोई एक्ठो checked होना ही चाहिए राइट या male हो या तो female हो जी तो मैं क्या करूंगा जी यहां पर फिर से इल्स इफ लिखूंगा और यहां पर क्या कर दूंगा इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है कि male checked है अगर true के बराबर ठीक है या तो female checked होना चाहिए true के बराबर अगर हाँ तो क्या करो इसके अंदर आ जाओ लेकिन पता ने क्यों एक condition में गलत लिख रहा एक condition में गलत लिख रहा यहाँ पर मुझे false लिखना चाहिए फाल्स लिख देता हूँ फाल्स ठीक अगर यह फाल्स है ठीक है दोनों में से कोई है मैं और condition लगाया हूँ दोनों में से कोई एक भोगा तब काम करेगा तो क्या करो जी सिंपल सा बात है मैसेज बॉक्स दे दो की पी ल, ए, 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 प्लीज सेलेक्ट ठीक ठीक है जी अगर यह यह भी जो है सेलेक्ट कर लिया ठीक है जी मैसेज देंगे हम और इसके बाद आखरी में हम else block लिखेंगे और यहाँ पर क्या कर देंगे जी true true कर देंगे जी आखरी में ऐसे अन्य था आखरी में मैं false कर देता हूँ यार return फाल्स कर देता हूँ मैं आखरी में ठीक है अब इन सभी के नीचे focus के नीचे false यहाँ पर return ऐसे लिखने से ब्यातर मैं सुचता हूँ कि यहीं false लिखो आखरी में सबसे ठीक है जी run करते हैं प्रोग्राम देखते हैं अब यह क्या कहता है ठीक है मैंने save बटन पर क्लिक करा जी इता कुछ हो यह नहीं रहा है जी का मजाग है कुछ ना कुछ तो समस्या है क्या समस्या हो सकता है जी आप लोग बताएंगे मुझे नहीं बता हो गए अन कमेंट करता हूँ यहाँ पर मैसेज देता हूँ मैं validate successful का क्या दे तुम का जी success का spelling सही है ऐसे क्या करें हमारा अंग्रेदी इतना जादे खराब है चलिए आदाओं में इधर save button पर click क्या बोल रहा है enter name डाल दिया name ठीक है फिर बोल रहा है enter last name मैं कुछ चो डाल दूँगा जी मेरे पास इतना time कहा है फिर मैं फादर ने में पूछ रहा है कुछ चो डाल दिया फिर ये पूछ रहा है मदर ने में बताओ कुछ चो डाल दिया फिर ये पूछ रहा है भाई कुछ class तो select कर लो मैंने डाल दिया BCA फिर मैं select कर लेता हूं बोल रहा है कुछ select तो कर एलिया फिर से पे क्लिक किया यह तब फिर से वही बोल रहा है Please select gender यह तो मजा नहीं आएगा Please select gender हमको अब समझ में आ गया कि क्या यह बोल रहा है हमको यहाँ पे end लगाना चाहिए क्यों end लगाना चाहिए क्यों कि यह भी false यह या तो देखिए और के case में क्या होता है कि यह वाला condition या फिर यह वाला condition दोनों side में से कोई भी एक condition true हो जाए तो यह वाला तो चली जाएगा न तो इसलिए और का यहाँ पे condition फेल हो गया मेरा मैं end लिग दूँगा तो काम करेगा जी ले लो जी आप कर लेगा ठीक है दोनों में से कोई एक ठोचेक हो जाएगा तो यह condition फाल्स हो जाएगा और फिर नहीं दिखाएगा message box ठीक है चलिए दी मैं यहाँ पे आता हूँ ID student पे क्लिक करता हूँ हम सब में tap tap दबा के कुछ कुछ लिग देते हैं मजा नहीं आया मेरा कोई अपने आप सेलेक्ट हो गया इसका भी solution करना पड़ेगा नेम डाल दिया इपने इल नेम डाल दिया अधर नेम डाल दिया यह डाल दिया यह डाल दिया अब यहाँ पे मैं class सेलेक्ट कर लिया अब मैं save button पे क्लिक करूँगा गोल्डाय अप सेलेक्ट जेंटर करो मैं mail सेलेक्ट करके कर दिया यह गोल्डाय सक्सेस ठीक जी लेकिन ही तो बहुत नाइंसा भी है मैंने picture box को validate करना भूल गया अभी कर लूँगा जी validate ठीक है और क्या करूँगा आउँगा मैं सब से उपर ठीक है जी यहाँ पर लिखूँगा if is nothing इसको मैं क्या दे दूँगा जी picture box picture box one dot image ठीक है जी is nothing then क्या करो message box दे दो और बोल दो select image ठीक है जी और यहाँ पर in deep के जिगा पर क्या कर देंगे जी हम else कर देंगे जी ठीक है हमारा काम क्या होगा बन जाएगा चिर जी सब से उपर में picture box को validate करा हूँ ठीक है तो क्या होगा जी सब से उपर में आऊंगा जी इसको select अभी नहीं करूँगा इस पर क्लिक कर दूँगा बोल रहा है select image अब मैं select image पर आऊंगा क्लिक कर दिया इस पर आ गया अब इस पर क्लिक करूँगा ठीक है तो अब picture box के लिए नहीं दे रहा है message दे रहा है name के लिए तो हमारा ये भी validate काम कर गया अब जैसे new पर क्लिक कर रहा हूं तो ये photo हटा नहीं इसमें कुछ लिखता मैं तो भी ये नहीं हटता ठीक है ठीक एक data लिखा लिखाया आई रहा है इसको तो हटना चाहिए था ना इसके लिए आमको क्या करना चाहिए जी छोटा सा logic मैं लिख दूँगा इसके लिए कौन सा logic लिखूँगा आउंगा मैं किस form पे जी इस form पे आउंगा मैं solution explore कहा है इस वाले form पे dashboard वाला form है ठीक इसी पे double click करूँगा यहाँ पे जो ऐसे लिखा है मैंने इसको मैं क्या करूँगा जी इसको दबा दिया home आ गया यहाँ पे team add student open ठीक as new ऐसे मैं कर दूँगा जी इसको और फिर इस वाले को यहाँ पे ला करके paste कर दूँगा ठीक है वो वाला जो हमारा समस्या आ रहा था वो गायब हो जाएगा क्योंकि हमने यहाँ पे object बना दिया object नहीं बना ऐसा ही call जब मैं कर रहा था तो ऐसा ही call तो हो जाता था लेकिन static होने करण data रह जाता था आ गया जी अब मैं इसको close करूँगा और फिर से new पे click करूँगा तो आप देखे कायब हो गया हो ठीक है जी तो किसी को कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ लीजिए जी और नहीं पूछना है तो बताईए फिर हम चलिए 33 मिनिट हुआ है कोई खास नहीं है समय हुआ बताईए जी कुछ दिक्कत है इस वैलिडेट वाले में है तो आप लोग पूछ लीजिए नहीं है दिक्कत फोटो खाटो फीचे का क्या कोई है मन करे तो लीख लो ना मन करे मत लीखो फोटो खीच लो जो मन करे करो तो क्या कैते हो भाई आगे पढ़े है या प्रिक्टिकल करोगे आप लोग हाँ वाँ भाई प्रिक्टिकल करो गए बड़ा जोस में लग रहा है वाई च्छुम पीछे आप लोग क्या कहते हो प्रिक्टिकल करोगे या बाकी या पिर अभी पढ़ना है बाकी भी मैं सोच रहा हूँ की खतम कर दु पढ़ा के लेकि कि ने लोग जो है कारते हैं प्रेटल करो लो कर लो जो क्या कर सकते हैं फोटो इसका खीच लो तब तक में इसको पाउस करके रखता हूँ ये टोटल है जी हमारा को जो रिकोर्डिंग देख रहागा हो भी खीच ले फोटो खटो आप लोग तो खीच ये लिए तो बाकी देखते हैं अगले लिए ठीक है तो बाकी देखते हैं अगले लिए ठीक है